मकर राशि वालों का आज का राशिफल यानी कि 24 June 2020 का राशिफल। तो नमस्कार मित्रों, आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो मित्रों, सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 24 जून 2020 के पंचांग के बारे में। आज तिथि है तृतीया, नक्षत्र है पुष्य, पक्ष है शुक्ल पक्ष और दिन है बुधवार। आज के दिन सूर्य उदय हो रहा है पाँच बज के चौबीस मिनट में और सूर्यास्त है सात बज के बाईस मिनट में। ऋतु है वर्षा और आज का दिन काल है तेरह घंटे संतावन मिनट अंठावन सेकेंड का। महीना है आषाढ़ और आज के दिन आपके लिए शुभ समय नहीं है। अशुभ समय शुरू होता है ग्यारह बज के पचपन मिनट ए एम से बारह बज के इक्यावन मिनट पी एम तक और राहु काल शुरू होता है बारह बज के तेईस मिनट पी एम से दो बज के आठ मिनट पी एम तक और दिशाशूल है उत्तर दिशा की ओर। तो मित्रों, यही था आपके आज के दिन का पंचांग। इसके बाद बात करेंगे आपके आज के दिन के बारे में, लेकिन उससे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और वीडियो के नीचे जय बजरंग बली कमेंट कर दें। तो अब हम आगे बढ़ते हैं और मित्रों, इस वीडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का भाग्यशाली रंग, भाग्यशाली अंक और उपाय है, तो आप उसे भी देखें और आजमाने का प्रयास करें। सबसे पहले मैं बात करने वाला हूं आपके स्वास्थ्य के बारे में। मित्रों, आपके हेल्थ के दृष्टिकोण से आपका समय बहुत ही ज़्यादा बेहतर और शानदार रहेगा। आज के दिन की शुरुआत आप ध्यान और योगा से करें। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके बॉडी में ऊर्जा का स्तर काफ़ी ज़्यादा ऊंचा होगा और आपका स्वास्थ्य बहुत ज़्यादा मजबूत और शानदार हो जाएगा। वैसे अगर आपके धन संपत्ति की बात करें तो पैसों के दृष्टिकोण से भी आपका समय सही रहने वाला है। आज के दिन बिना बताए आपका कोई देनदार आपके अकाउंट में पैसे डाल देगा, जिसके बारे में जानने के बाद आप अचंभित रह जाएंगे, आपको विश्वास नहीं होगा और इस वजह से आज के दिन आपको पैसों की कहीं कोई समस्या नहीं होगी।
इसके बाद है आपका पारिवारिक जीवन। मित्रों, आज के दिन अपने घर परिवार में आप विवाद, मतभेद और दूसरों की आप में कमियां निकालने की आदत को इग्नोर कर दें। अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आज के दिन आपका पारिवारिक जीवन बेहतर हो जाएगा और अगर आप ऐसा नहीं कर पाते हैं तो आपके घर परिवार का माहौल खराब हो जाएगा। इसके बाद है आपका प्रेम संबंध। तो प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से भी आपका समय सही रहने वाला है। आपने सुना होगा कि प्रेम निसीम होता है, प्रेम की कोई सीमा नहीं होती और आज के दिन यही सारी बातें आप महसूस करेंगे, आप देखेंगे और इस वजह से आज के दिन आपका प्रेम संबंध बहुत ज़्यादा मजबूत और शानदार होगा। इसके बाद है आपका कामकाज। तो कामकाज के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य से बहुत ज़्यादा नीचे है। आज के दिन अपने कामकाज में, अपने कार्य क्षेत्र में आप सहकर्मियों के साथ काम करते वक्त युक्ति और चतुरता अपने अंदर लाएं, क्योंकि आज के दिन हो सकता है आपके सहकर्मी, आपके कर्मचारी आपके कामकाज में साथ नहीं देने के पक्ष में हों। तो इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन आपके लिए भाग्यशाली अंक क्या है। मित्रों, आज के दिन आपके लिए भाग्यशाली अंक है सात, यानी कि सेवन, और शुभ रंग है आपके लिए हरा और फिरोजी। इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाय को आजमाने के बाद आपका समय बेहतर और शानदार होगा। मित्रों, उपाय बहुत सामान्य है। आज के दिन आप स्नान ध्यान करने के बाद भगवान गणेश की पूजा करें, पूरे मन से, पूरे आस्था से, पूरे एकाग्रता के साथ। आपका समय शानदार हो जाएगा और कहीं कोई समस्या, कहीं कोई परेशानी नहीं होगी। तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें, इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।